हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? Rainbow English class12 की कंपलसरी बुक की मैं पोएम का लास्ट पोएम है मेरी ये, The Seven Ages of Man। Poem के राइटर है William Shakespeare। William Shakespeare वो महान लेखक हैं जिनके बारे में इंग्लिश लिटरेचर में यदि कोई पढ़ता है तो वो बहुत डिटेल में जान सकता है, पर यहाँ पे शॉर्ट में हम लोग भी जानेंगे जी। William Shakespeare 1564 टू 1616 इनका टाइम था। इंग्लिश पोइट थे, प्ले राइट थे, नाटककार होता है प्ले राइट, एक्टर अभिनेता एंड ड्रामेटिस्ट और नाटककार थे। He is often called the Bard of Avon, उनको बार्ड ऑफ एवन भी कहा जाता था। उन्होंने 38 प्ले लिखे हैं, एक सौ चौवन, वन फिफ्टी फोर सोनेट्स लिखे हैं। सोनेट्स होते हैं छोटी poems, and 12 long narrative poem, ये इनके वर्क हैं। तो बहुत ही फेमस राइटर रहे हैं William Shakespeare। यूँ कहें कि इंग्लिश के महान लेखक, जैसे कालिदास को जाना जाता है हमारे देश में, वैसे ही इंग्लैंड में William Shakespeare को जाना जाता है। हम आज इनकी पोएम पढ़ने जा रहे हैं, The Seven Ages of Man। आदमी की सात अवस्थाएँ, व्यक्ति की सात अवस्थाएँ, यानी कोई भी आदमी अपने जीवन में सात रोल अदा करता है, ये तो उसके स्टेजेस हैं ही हैं, तो हमें इन पे गौर करना है। लैंग्वेज बहुत ही सरल है, आप लोग कोशिश करेंगे बहुत इजीली समझ में आएगी। एक एक वर्ड टू वर्ड में चल रही हूँ। All the world is a stage, world is a stage, ये सारी दुनिया एक रंगमंच है। स्टेज मीन्स रंगमंच। And all the man and women merely players, और सारे के सारे आदमी और औरतें क्या हैं, केवल प्लेयर्स हैं। मियरली मीन्स होता है ओनली, केवल, केवल, यानी हम सब क्या कर रहे हैं, प्ले कर रहे हैं। प्ले मीन्स खेलना भी होता है, प्ले मीन्स नाटक करना भी होता है, प्ले मीन्स बजाना भी होता है। तो यहाँ पर प्ले का अर्थ लगेगा नाटक करना, रोल प्ले करना, नाटक करना, कोई भी अभिनय करना। तो देखो कितनी अजीब सी बात है, सभी आदमी और औरतें हम सब क्या हैं, नाटक कर रहे हैं सिर्फ। They have their exit and their entrances, उनके निकास हैं और उनके प्रवेश हैं, यानी वो प्रवेश करते हैं और चले जाते हैं। जैसे ही किसी की डेथ हो जाती है तो उसका रोल ख़त्म हो जाता है, और जैसे ही रोल ख़त्म हो जाता है तो वो चला जाता है इस दुनिया से। And one man in his time plays many parts, और एक आदमी अपने समय में प्ले करता है, यानी रोल करता है मैनी पार्ट्स को, बहुत सारे भागों को, बहुत सारे रोल को करता है। His acts being seven ages, और उसके यही एक्ट्स, यही उसके रोल है ना, सात एजेस कही जाते हैं, सात अवस्थाएँ कही जाती हैं। हम लोग नंबर से चलेंगे 1 2 3 4 7 तक, कौन-कौन से आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा और बहुत ही इंटरेस्टिंग पोएम है, बहुत बड़े आनंद के साथ समझिए।
यहीं से शुरुआत हो जाती है फ़र्स्ट स्टेज की। एट फ़र्स्ट यानी पहली बार में the infant जो सबसे पहला जो नाटक है ना मतलब सबसे पहला रोल हमारा होता है infant का, जब हम बिल्कुल छोटे बच्चे होते हैं, क्या करता है वो इंसान? जब भी छोटा बच्चा mewing and pucking in the nurse's arms अपनी नर्स की भुजाओं में। अब यहाँ पे नर्स मतलब कौन है? जो भी केयर करती है, आपकी मम्मा, चाची, दादी, नानी, बुआ, मौसी, कोई भी हो सकती है है ना? तो उनकी भुजाओं में वो क्या करता है? म्यूइंग मिमियाता रहता है। बच्चा ऐसे रोता रहता है ना any time and pucking and लार को गिराता रहता है। यानी वो खुद अपने हाथों से खुद का कोई काम नहीं करता। हम लोग जब छोटे थे तो बिल्कुल ऐसे ही थे। Then the whining school boy अब उसके बाद में क्या बनता है वो शिकायत करता हुआ स्कूल का बच्चा। तो ये वाला स्टेज दूसरा है। school boy है नंबर टू, यहाँ पे नंबर टू आता है। विद इस सैशे सैशे होता है बैग, अपने बैग को लेकर के फिर वो शिकायत करता हुआ स्कूल जाता है। कई बच्चे ऐसे बोलते हैं ना, मैं नहीं जाऊँगा स्कूल, कई बहाने भी बनाते हैं, है ना। And shining morning face creeping, और उसका चमकता हुआ चेहरा, सुबह के सुबह के समान चमकता हुआ चेहरा, क्रीपिंग पर वो रेंगता हुआ चलता है, बहुत धीरे धीरे जाता है बिना मन से। लाइक स्नेल, स्नेल होता है एक जानवर घोंघा, इसकी ये विशेषता होती है कि ये बहुत धीरे धीरे चलता है। तो घोंघे के समान वो स्कूल वाला बच्चा अनविलिंगली टू स्कूल, बिना इच्छा के स्कूल जाता है। ये हमारी सेकंड स्टेज है। Third stage and the lover, third stage में बनता है वो लवर। ये है नंबर थर्ड, infant था नंबर वन, school boy था नंबर टू एंड थर्ड है number lover number three. Sighing like furnace, sighing होता है आह भरना, फर्नेस होती है भट्टी, इसे फर्नेस नहीं बोलेंगे हम, क्या बोलेंगे इसे? फर्नेस, बोलिए furnace. With a woeful ballad, एक दुख भरा गीत गाता है, बैलेड में तो गीत। Made to his mistress eyebrow, अपनी प्रेमिका की आईब्रो में, आईब्रो की तारीफ में एक दुख भरा गीत गाता है। ये हुआ थर्ड स्टेप। फोर्थ फोर्थ जो एज होगा उसमें देखो क्या बनेगा वो इंसान, then a soldier. हम लोग उसके बाद में एक soldier के समान जीते हैं ज़िंदगी, बहुत इंपॉर्टेंट है। फुल ऑफ स्ट्रेंज ओथ्स, बड़ी अजीब सी शपथ लिए हुए रहते हैं हम लोग। And bearded like the pard, और दाढ़ी कैसी होती है? तेंदुए के समान, मतलब कहीं कटी कहीं नहीं कटी, अजीब तरीके की। जेलस इन ऑनर, सम्मान में ईर्ष्यालु, ऑनर होता है सम्मान, और सम्मान में हमें ईर्ष्या रहती है इस एज में, ये एज का फ़र्क है। Sudden and quick in quarrel, वो अचानक से और जल्दी जल्दी लड़ना शुरू कर देता है, बात बात पे झगड़ता है, झगड़ता है ना, कई बच्चे बड़े हो जाते हैं तो अपने मम्मी पापा से भी झगड़ लेते हैं, है ना, रास्ते में चलते किसी आदमी से ज़रा सी टक्कर हो गई, छोटी छोटी बातों पे झगड़ लेते हैं, है ना, तो ये वाली एज तब आ जाती है। सीकिंग द बबल रेपुटेशन, और क्षणिक प्रतिष्ठा के लिए, बबल का मतलब है बुलबुला और रेपुटेशन यानी प्रतिष्ठा, बुलबुले के समान प्रतिष्ठा है हमारी। तो उसमें उसको ढूंढता रहता है वो। सीकिंग मतलब होता है ढूंढना, यानी उस छोटी सी कम देर की प्रतिष्ठा के लिए वो ढूंढता रहता है। और यहाँ तक कि वो कैनन के माउथ में भी चला जाता है। कैनन होती है तोप, तोप के मुंह में जाने का अर्थ ये है कि खतरों से न डरना, यानी उसको कोई भी खतरे का काम करवा लो, वो उस समय हर खतरे का काम को करने के लिए तैयार हो जाता है, खतरों का खिलाड़ी बन जाता है, है ना। तो soldier की ये खास बात है, इंपॉर्टेंट है क्योंकि इतनी सारी इसकी फीचर्स आए हैं, तो आप लोग याद रखिएगा। एंड then the justice, और फिर वो बनता है justice, न्यायाधीश। ये नंबर पाँच हमारा फिफ्थ रोल है justice, न्यायाधीश। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए, in fair round belly with good capon lines, बिल्कुल गोल गोल पेट होता है उसका और अच्छे अच्छे चूज़े रहते हैं पेट में। यहाँ पर चूज़े पेट में रहने का मतलब ये है कि उसने कभी खूब सारे चिकन खाए होंगे अपने टाइम में। तो जिन परिस्थितियों में शेक्सपियर ने ये सब लिखा है उन परिस्थितियों में वहाँ के लोग मीट खाते होंगे, ये जनरल बात होगी। तो आप लोग इस बात से चौंकिए मत कि उसके पेट में चूज़े हैं। <laughs> With eye severe and beard of formal cut, उसकी आंखें बिल्कुल गंभीर हो जाती हैं और जो दाढ़ी है वो अब फॉर्मल कट में आ जाती है। फुल ऑफ वाइज, वो बिल्कुल बुद्धिमानी वाली बातें करता है, बुद्धिमानी वाले कहावतें कहता है। मॉडर्न इंस्टेंस, बहुत आधुनिक बातें भी करता है, मतलब हर प्रकार के उदाहरण वो देने लगता है, आपको समझाता है। तो आप किसी चालीस के आसपास के आदमी को देखेंगे वो कुछ ऐसा ही दिखता होगा ना, अपने आसपास के जितने भी लोग हैं उनमें चालीस साल के आसपास के लोगों को देखिए, वो कुछ इसी टाइप के से दिखेंगे आपको। And so he plays his part, और इस प्रकार से वो अपना रोल निभाता है। The sixth as, छठी अवस्था शिफ्ट हो जाती है इनटू the लीन, लीन होता है दुबला पतला, एंड Slippered pantaloon, pantaloon होती है पतलून, स्लिपर्ड मतलब चप्पल, यानी बिल्कुल नॉर्मल जीवन में आ जाता है वो, वापस से अपनी चप्पल में आ जाता है, अपने पजामे में आ जाता है, पतलून में आ जाता है और दुबला पतला हो जाता है। विद स्पेक्टेकल्स, स्पेक्टेकल होता है चश्मा, चश्मे में हमेशा प्लूरल वर्ड यूज़ करेंगे, स्पेक्टेकल नहीं बोलेंगे, स्पेक्टेकल्स बोलेंगे, ठीक है। एंड तो चश्मा उसके नाक पर आ जाता है on nose and pouch on side, और साइड में पाउच लटक जाता है। जब कोई मोटा आदमी जब पतला होता है तो उसका जो फैट होता है ना, तो वो साइड में पाउच के समान, जैसे पॉकेट के समान लटकता हुआ सा महसूस हो जाता है उसको। तो यहाँ पे पाउच का मतलब है जो फैट है वो लटक रहा है उसका।
His youthful hose, उसकी जवानी की जो जुराबे थी, होज मीन्स जुराबे, वेल सेव्ड, जो कि बहुत अच्छे से सेव कर रखी थी उसने, अब वर्ल्ड टू वाइड, वो बहुत ही चौड़ी हो जाती है, ढीली हो जाती है उसकी, क्योंकि वो दुबला हो गया है। फॉर his shrunk सैंक, क्योंकि उसकी सिकुड़ती हुई टांगे रहती हैं, सिकुड़ी हुई टांगे रहती हैं, तो वो बहुत ही चौड़ी हो चुकी होती है अब तक। And his big manly voice, और उसकी जो बड़ी मर्दानी आवाज़ रहती है ना, वो भी अब किसमें बदल जाती है, turning again toward childish treble pipes, बच्चे के समान बिल्कुल मंदी पड़ जाती है उसकी आवाज़। छोटे छोटे बच्चे जैसे बोलते हैं वैसे वो धीरे धीरे बोलने लगता है। लगभग सत्तर के आसपास के साल के जो व्यक्ति रहते हैं, मैं अपवाद की बात नहीं कर रही हूँ, एक्सेप्शंस आर ऑलवेज there, कुछ अपवाद भी रहते हैं, लेकिन जनरली ऐसी हालत में आ जाते हैं लोग। And whistle in his sound, और उसके साउंड में सीटी की सी आवाज़ आना शुरू हो जाती है, यानी बहुत धीमा साउंड हो जाता है। ये हुआ उसका छठा भाग भाग। हमने छठे भाग का नाम दिया Slippered pantaloon. अब सेवन्थ एज आती है उसकी, लास्ट सीन ऑफ ऑल, इन सब का आखिरी सीन, यानी हमारा रोल चलता जा रहा है। That ends this strange eventful history, इस अजीब से घटनाक्रम जो चला आ रहा है उसका एंड होता है अब, यानी अंत होता है। किसमें होता है? इस सेकंड childishness, और उस अंत को कहा गया है दूसरा शिशु, मतलब दूसरा बचपन। एंड मियर ऑब्लिवियन, ऑब्लिवियन होता है विस्मृति, यानी हम हमें भूलना की आदत पड़ जाती है, जैसे कोई चीज़ याद ही नहीं रहती उस उम्र में, हर चीज़ यहाँ रखी है और ढूंढते कहीं है अपन, इस टाइप के लोग हो जाते हैं। सेंस टीथ, सेंस एक इंपॉर्टेंट वर्ड है, इसको ध्यान रखिएगा, इसका मतलब है विदाउट, के बिना, बिना दांत का, बिना आँख का, बिना स्वाद का, कुछ भी नहीं होता उसके पास में, यानी सबके बिना रहता है वो, है ना, यानी कुछ भी नहीं रहता उसके पास में। उस उम्र में वो हर प्रकार से बिल्कुल दूसरे पे आश्रित हो जाता है। जैसे छोटा बच्चा अपनी मदर पर आश्रित रहता है, वैसे ही सेवन्थ जो एज होती है उसका नाम है सेकंड childishness, वो अपने दूसरों पर यानी अपने घर घर के लोगों पर आश्रित रह जाता है। ये सेवन्थ एज है। तो मैं अगर नंबर से लिखूँ तो यदि मैं सबको एक साथ लिखूँ तो इस प्रकार से अपने सामने आते हैं। Infant, second school boy, third है lover, फोर्थ है the soldier, fifth है the justice, six slippered pantaloon और सेवन्थ है सेकंड childishness. तो इस प्रकार से ये सातों रोल कोई भी व्यक्ति अपने जीवन काल में करता है। तो पोएम आपको मैं उम्मीद करती हूँ याद हुई होगी। पोएम के कुछ मीनिंग्स हैं जो आपको हार्ड लग सकती हैं, मैंने उनको भी लिखा है, देखते हैं। हाँ, ये देखिए, आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो।
Stair, stage, player, exit, entrance, infant, winning, creeping, unwillingly, furnace, woeful, ball, woeful ballad उदासी भरा गीत है, oath, pard, jealous, honour, bubble, bubble repetition यानी क्षणिक प्रतिष्ठा, cannon's mouth, justice, capon line, severe, saws, spectacles, hose, oblivion और सेंस। तो ये सारे मीनिंग्स हैं, इनका चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो और चाहो तो लिख लो। सभी को सभी क्वेश्चंस करने हैं। उम्मीद करते हो पोएम समझ आई होगी।